Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे उसकी मुझसे नहीं बनती, मेरी तुमसे बहुत बनती है, हम दोनों की एक दूसरे से नहीं बनती, उसकी तो किसी से नहीं बनती। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम बोलते हैं कि किसी की किसी के साथ बनती है या नहीं बनती, या निभती है या नहीं निभती, इनको english में बोलने के लिए हम गेट अलॉन्ग विद समवन इस फ्रेज का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है दो या दो से ज़्यादा लोगों की आपस में बनना या आपस में निभना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद गेट अलॉन्ग विद आता है, इसके बाद ऑब्जेक्ट आता है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं अगर बचते हैं तो। इसमें जो ये गेट है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि गेट्स, गेटिंग, गॉट, गॉटन। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। उसकी मुझसे नहीं बनती या उसकी मुझसे नहीं निभती। She doesn't get along with me. She doesn't get along with me. मेरी तुमसे बहुत बनती है या मेरी तुम्हारे साथ बहुत अच्छी निभती है। I get along with you very well. I get along with you very well. हम दोनों की एक दूसरे के साथ नहीं बनती थी। We both didn't use to get along with each other. We both didn't use to get along with each other. उसकी हमसे ज़्यादा नहीं बनती। He doesn't get along with us much. He doesn't get along with us much. मेरी उसके साथ नहीं बनेगी। I will not get along with him. I will not get along with him. तुम्हें सबके साथ बनाकर रखनी चाहिए। You should get along with everyone. You should get along with everyone. उसकी तो किसी के साथ नहीं बनती। She doesn't get along with anyone. She doesn't get along with anyone. अब हम दोनों की आपस में बन रही है। Now we both are getting along. Now we both are getting along. वहाँ मेरी उससे बहुत अच्छी बनी। I got along with him very well there. I got along with him very well there. तुम दोनों की एक दूसरे के साथ क्यों नहीं बनती? Why don't you both get along with each other? Why don't you both get along with each other? क्या उसकी तुमसे नहीं बनती? Does he not get along with you? Does he not get along with you? अब एक सेंटेंस आपके लिए, उसकी अपने भाई के साथ नहीं बनती, इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नई वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।